चल्द देखा रही है EBSERWERS-Pattern है EBSERWERS-Pattern में क्या होता है ? बहुत-सरह EBSERWERS से रहता है ठीक है और हर EBSERWERS-Pelp with a class specific class independent रहता है X Mental मन्नदब suppose shol respect कोई magazine जो है एक magazine छाप रही है ठीक है तो वह एक magazine हो गञँ ठीक है उसके multiple copies बनते है अब वह मैगजीन का डेटा लेकर वो कुछ शीखता है सपोस्ट कोई fashion magazine तो उस fashion को लेकर implement करता है यह हूँ magazine को use करके मच्छर मारे ठीक है uses सब्सक्राइब अलग है तो लेकर क्या करना उस चीज से ठीक है तो हमने अभी एक abstract class बना अब abstract क्या होता है कि अगर हमने इसको यूज कर ले तो इसके values को हमको नीचे use करना पड़ेगा ठीक है हमने subject का subject का एक object बना subject subject मीचे define कर रहे ठीक है और एक void update ठीक है अब हमने एक list बनाई observers की ठीक है और array list बनाए ठीक है और state बनाए ठीक है अब हमने add function बनाए जिससे वो इस list में तुम add कर सकते हो कोई भी observer को ठीक है get state से return state होगा set state से जो हम value देंगे वो set हो जाएगे state में और execute function को लोगा अब execute function क्या है private void execute ठीक है यह क्या बोलता है observer observer observers ठीक है तो नहीं क्या बोल रहा है कि for for loop कब चलो इसके अंदर अगर value true है तो चलेगी ठीक है कब चलो जब तक observer observer क्या है यह class observer के observer अब अब ज़र्वर क्या है यह वाले तरह है ठीक मालब observer का एक नया object ठीक है मालब तब तक चलाओ loop जब तक इस list के अंदर जब तक objects है तब तक वह loop चले ठीक है तब तक यह for loop चलेगा विसके अंदर क्या होगा observer.update ठीक है अब update function का है अब update function जो है हम एक-एक में execute करें ठीक है इसमें हम simply क्या कर रहे है एक number देंगे हम ठीक है और वो hexadecimal hexadecimal में convert होगो octal और binary में ठीक है अब यह hexadecimal में गया है ठीक है अब इस यह जो है सिधा यह वो है constructor और initialize करें this.subject equal to subject और this.subject.add this यह क्यों कर रहा है कि subject क्या है तरह यह वाला class ठीक है तो उस class के object में आपन add function कॉल कर रहे है add function क्या है यह वाला इससे हम क्या कर रहे है यह hex observer को हम add कर रहे है कि यह भी एक observer है ठीक है hex observer ठीक है add कर दिया अब हम update function क्या है जो हम ने यहां पे call किया था अब इस अब जैसे हम यह बनाए ठीक है तो उस object का update function hex observer है तो hex observer का update function update function में क्या है system route.println और उसके अंदर जो state है get state क्या है इस state को return करेगा उस state को ले किया उस object से और उसको hexadecimal string में convert कर दो सेम यही चीज octal की जगह यहां two octal हो जाएगा और binary की जगह two binary हो जाएगा ठीक है अब यह तीन चीज तो clear है बाकी तीनों में same事情 है ठीक है तो बैंटरी सब्सक्राइब है और यह तो two hexour है ठीक है और हुमने क्या किया subject का हमने इस बना दिये object अब हमने बनाए क्या बोलते हैं तीन यह बनाए और तीन हमने object बनाए है ठीक है hex observer में हमने सब क्या है सब करना थे अब उसके बाद उनको क्या करना है उनके उपर रहे हैं जीसे हम सबस्वाइब कर रहे हैं थीक है भई हम तुनको तुनको हम हेट्स को मैगजिन देंगे हम और वेटड़ से उस秩ो क्या करना है वो उसकी मर्जी है ठीक है अब हम क्या कर रहें ठीक है हमने भेज दिया ठीक है उसके बाद scanner जो है normal अपना input output के लिए ठीक है एक इंट चला आइस 0 से लेके 0, 1, 2, 3, 4 तक चलेगा less than 5 ठीक है enter a number ठीक है और अब dot state ठीक है यह च्षोड scan dot connection एक क्या करेगा तीर से इंपूट लेगा अब suppose तूने दिया One ठीक है सब्सक्रास तूने दिया वन ठीक है ठीक है तो वन किदर जाएगा ठीक है set state ठीक है अब हम जाते निए absent object सब्सक्रास प्शेट्देक में ठीक है subject का set state क्या है? ये state को set कर देगा value पे हमने अभी क्या भेजा? value one ठीक है? one भेजा अब one किदर जाएगा? ये state में save हो जाएगा उसके अब हमने क्या कॉल के? execute अब execute क्या करेगा? अंदर जाओ for observer का object observer colon observers अब इससे क्या होगा ये? ठीक है अब यह क्या होता है हर observer के लिए यह इसको लूप को चलाएगा अब हमारे पास कितने observer है hex, oct और binary यह चीज़ किदर से होती है इस list में ठीक है तो जब तक इस list में समान है तब तक की लूप चलेगा और उसमें चले observer.update कर लेगा अब observer.update क्या है ठीक है hex observer में जाएगा यह वाला चला देगा तो one को वह hex में convert करेगा फिर oct में जाएगा इसको octal में convert कर देगा फिर इस binary में जाएगा उसको binary में convert कर देगा फिर तो दूसरा नमबर देगी तू फिर सेम प्रोसेस उसके लिए होगा जितना नमबर देगा वह execute होते रहेगा ठीक है इसमें हमने क्या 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 बोलते observer को store कर रहा है कि कौन-कौन है बता दो भई इस like a subscriber list ठीक है कि क्या बोलते है हम जैसे email में newsletter रहते है ठीक हम subscribe कर दे तो यह list में हो गया इसके बाद हमने क्या कि add कर दिया सब्सक्राइबर को ठीक है हम add कर दे ठीक है और फिर यह get straight किसलिए है कि वह जो है लेस सब्सक्राइबर जो है डेटा ले सकते हैं कि अगर कुछ value डालना है तो डाल सके ठीक है यह जो है client करता है इसलिए हमने public किया ठीक है लेकिन यह याद रखना यह जो observer है यह observer नहीं edit कर रहा value observer सिर्फ value ले रहा है edit कौन कर रहा value set set कौन कर रहा main function इसलिए हमने इसको public रख है ठीक है observer को सिर्फ कामने लेने के लिए वह edit नहीं कर सकता ठीक है इसलिए यह जो है set set main function होता है उसका execute function ठीक है execute मतलब हाँ ठीक है अब यह newsletter भेज दो उसके newsletter किसको किसको भेजो जब तक हमारे newsletter के लिश्ट में ठीक है जैसे इसे मेरा email 13 email ऐसे 10 email दसों email को भेजो और observer को update कर दो अब update function के अंदर पदलब चीक है अब तुमको इसके अंदर क्या करना करो अब इसके अंदर क्या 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 कर दिया और इसमें जो है अप्टल में कर दिया हेक्स में कर दिया तो यही है यह तरह इसका थेओरी पढ़ लें